दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ बचे हुए चावल से बहुत बढ़िया क्रिस्पी और टेस्टी नाश्ता की recipe शेयर करने वाली हूँ। आप इसका आवाज़ सुन सकते हैं, एकदम क्रिस्पी है ऊपर से और अंदर से एकदम सॉफ्ट है। अक्सर हम दोपहर में चावल बनाते हैं तो भी थोड़ा बहुत बच जाता है, रात में बनाते हैं तो भी थोड़ा बहुत बच जाता है और फिर उसे कोई खाना नहीं चाहता है। इस तरीके से आप बचे हुए चावल का नाश्ता बना लेंगे तो बच्चे बड़े सभी बहुत चाव से खाएंगे। ये देखिए बहुत बढ़िया ये नाश्ता बनके तैयार होता है। तो इसे बनाना कैसे है चलिए देख लेते हैं। एक बड़ा सा बाउल ले लेंगे, इसमें हम बचा हुआ चावल डाल देते हैं। चावल डालने के बाद इसे हम हाथ से थोड़ा सा मैश कर लेंगे ताकि चावल अच्छे से मिक्स हो जाए, क्योंकि चावल हम ऐसे ही दाल सब्जी के साथ खाने के लिए बनाए हुए हैं तो ये थोड़ा सा गाढ़ा है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो बढ़िया से मिल जाएगा। अब हम इसमें दो उबले हुए आलू का छिलका निकाल दिए थे और मैश करके रखे थे, इसे भी डाल दिए। एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिए, एक बारीक कटा हुआ हरा मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ डाल दिए। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं और थोड़ा सा पिज़्ज़ा सीजनिंग डाल रहे हैं। अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा, बहुत बढ़िया इससे टेस्ट आएगा। थोड़ा सा हम एक पिंच जितना हल्दी डाले हैं, आधा छोटी चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाले हैं और अब हम इसे बाइंडिंग के लिए इसमें ब्रेड क्रम्ब डाल रहे हैं और सारी चीज़ों को डालने के बाद बढ़िया से इसे हम मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद आप इसमें से थोड़ा सा पोर्शन ले लीजिए और इस तरीके से हाथ में लेके इसे गोला बना के देखिए। अच्छे से अगर गोला बन रहा है तो मिश्रण तैयार है, नहीं अगर हाथ में चिपक रहा है, थोड़ा सा ये गीला लग रहा है तो दो तीन चम्मच और इसमें ब्रेड क्रम्ब डाल सकते हैं। तो इस तरीके से बढ़िया से मैं मिला ली, हाथ साफ करके थोड़ा सा हाथ में मैं तेल लगा ली और इस तरीके से सिलेंडर शेप में हम इसे बना लेते हैं। तो ये बहुत बढ़िया से बन जाता है, बिल्कुल भी बिखरता नहीं है और इसका अच्छा सा शेप आ जाता है। तो आपको जिस शेप में पसंद हो उस शेप में आप इसे बना सकते हैं। मैं इस तरीके से बना के तैयार कर लेती हूँ। तो मैं इस तरीके से सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेती हूँ, फिर हम आगे का प्रोसेस करेंगे। बाइंडिंग के लिए मैं इसमें ब्रेड क्रम्स डाली हूँ। आप चाहे तो इसमें फ्रेश ब्रेड या रावा को भून के डाल सकते हैं। अगर आप इसमें सूजी डाल रहे हैं तो उसे थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करके डालिएगा, कच्चा नहीं डालिएगा। और ये देखिए इस तरीके से हमारा नाश्ता बहुत बढ़िया सा बन के तैयार हो रहा है। आप देख रहे हैं बिल्कुल भी ये बिखर नहीं रहा है और कितना बढ़िया ये बन के तैयार हुआ है। तो इस तरीके से सारे नाश्ते मैं बना ली। अब मैं मिक्सी के जार में एक छोटी कटोरी पोहा रखी हूँ, इसे हम पीस लेंगे। तो बहुत बारीक नहीं पीसेंगे, जैसे मोटा सूजी होता है ना उसी तरीके से इसे थोड़ा सा दरदरा रखना है। तो इस तरीके से पीसने के बाद अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
इसी पोहे के वजह से हमारा नाश्ता ऊपर से एकदम क्रिस्पी और कुरकुरा बनेगा। तो अब मैं एक बाउल में दो चम्मच मैदा रखी हूँ। आप चाहे तो गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल दी और इसे मिलाने के बाद अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और स्लरी बना के तैयार कर लूँगी। तो आप जब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मिलाएँगे तो इसमें लम्स नहीं पड़ेगा और बहुत जल्दी स्लरी बन के तैयार हो जाता है। तो इस तरीके से आपको स्लरी बना लेना है। इसे बहुत गाढ़ा भी नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। आप देख पा रहे हैं चम्मच के पीछे पतला सा इस पर कोटिंग आ रहा है। तो इस तरीके से स्लरी बना के मैं तैयार कर ली। अब हम इस नाश्ते को एक एक करके इस स्लरी में डिप करके निकाल लेंगे और ये पोहे वाले चूरे में इसे बढ़िया से कोट कर लेते हैं। तो मैं पोहे से इसे कोट कर रही हूँ, आप चाहे तो सूजी से भी इसे कोट कर सकते हैं, नहीं तो ब्रेड क्रम से भी कोट कर सकते हैं। तो ब्रेड क्रम से तो हम हमेशा ही बनाते रहते हैं नाश्ता। इस तरीके से पोहे से आप बना के देखिए, बहुत बढ़िया टेस्टी और एकदम क्रिस्पी बनता है। तो इस तरीके से मैं सारे नाश्ते को स्लरी में से डिप करके निकाल के और पोहे से कोट करके रख लेती हूँ। पोहे की वजह से ये नाश्ता देखने में भी बहुत बढ़िया लगता है और खाने में तो बढ़िया लगता ही है, एकदम क्रिस्पी ये नाश्ता बनता है। तो इस तरीके से पोहे से कोटिंग करने के बाद एक्स्ट्रा पोहा जो है उसे हम झाड़ देंगे और सारे नाश्ते को इसी तरीके से बना के रख लेंगे। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए तेल में पहले ही गर्म होने के लिए रख दी थी। इस कढ़ाई में जितना आ जाएगा नाश्ता उतना हम डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे हम फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा कम भी नहीं करना है गैस को और बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं रखना है। अगर आप बहुत कम कर देंगे गैस को तो ये तेल बहुत पी लेगा। अगर आप हाई फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे तो ऊपर से बहुत जल्दी इस पे कलर आ जाएगा, पर उतना खास्ता और क्रिस्पी ये नहीं बनेगा। तो इस तरीके से मीडियम फ्लेम पे हम इसे उलट पलट के बढ़िया से फ्राई कर लेते हैं। इसे फ्राई करने में तीन से चार मिनट का ही टाइम आपको लगेगा, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि हमने इसमें जो सामग्री डाला है वो सब पका ही हुआ है, बस ऊपर का जो लेयर है उसे ही हमें क्रिस्पी करना है। तो गैस का फ्लेम मीडियम करके तीन से चार मिनट आप फ्राई करिएगा तो बहुत बढ़िया सा गोल्डन कलर आ जाएगा। फिर आप इसे निकाल लीजिए और बाकी का नाश्ता जो बचा हुआ है उसे भी हम इसी तरीके से फ्राई करके निकाल लेते हैं। ये बहुत बढ़िया बनता है, बहुत जल्दी बन भी जाता है और बचे हुए चावल का बहुत बढ़िया से यूज़ भी हो जाता है। आप एक बार इस नाश्ते को ज़रूर बना के देखिए, आपके घर में सभी को ये बहुत पसंद आएगा और एकदम kurkura और crispy nasta है। आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कितना बढ़िया ये नाश्ता बन के तैयार हुआ है। तो इस तरीके से आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिए, आप सभी को ये बहुत पसंद आने वाला है। मैं सारे नाश्ते को फ्राई करके निकाल ली। आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया हमारा नाश्ता बनके तैयार हुआ है। पोहे की कोटिंग की वजह से ये नाश्ता जल्दी से सॉगी नहीं होता है, तीन चार घंटे तक इसी तरीके से क्रिस्पी बना रहेगा। तो आप लोग इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, अक्सर हम ब्रेड क्रम्ब का कोटिंग बहुत सारे नाश्ते के ऊपर करते हैं। कभी-कभी आप पोहे का कोटिंग करके देखिए, बहुत बढ़िया नाश्ता बनके तैयार होता है। तो इस तरीके से एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। आप इसे हरी चटनी के साथ या टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा।